आप कहते हो चमत्कार करने वाला ठगी ही करता है। दूसरी तरफ Mother Teresa को जब संतत्व पदवी बहाल की गई तो उनके चमत्कार ढूंढे गए, इस बारे में आप क्या कहते हो?
तो हालांकि जब Mother Teresa को ये संत पदवी बहाल करने के समय में जो चर्चाएं हुई उसमें कई टीवी डिबेट्स में मैं शामिल हुआ और तब मैंने सीधे तरीके से कहा था कि Mother Teresa ने अपने जीवन में तो कोई चमत्कार खुद किए नहीं है, ना ही उसने कभी अपने चमत्कारों का दावा किया है। लेकिन क्रिश्चियनिटी में यह परंपरा रही है कि संत पदवी किसी को बहाल करनी है तो उसके चमत्कार सिद्ध होने चाहिए। और Mother Teresa का जो भी काम उसने किया है उसके बारे में बहस हो सकती है, चर्चाएं हो सकती हैं, लेकिन नोबेल प्राइज मिला है, इतना बड़ा काम तो उन्होंने किया है। उनको मानने वाला पूरे दुनिया में एक बहुत बड़ा वर्ग है। तो Mother Teresa ने जो काम किया वो काम ही इतना बड़ा है, उनको नोबेल प्राइज ऑलरेडी मिल चुका है, तो इसलिए ये चमत्कार ढूंढकर उनके नाम से उनको संत पदवी बहाल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये बात भी मैंने कही थी। और जिन चमत्कारों के सहारे उनको संत पदवी बहाल करने का पूरा आयोजन हुआ, वो चमत्कार कैसे नहीं है, वो केसेस कैसे सही नहीं है, वहां कैसी डॉक्टरी ट्रीटमेंट मिली थी उस कैंसर की केस में, ये भी बातें मैंने जाहिर तरीके से जो ऑलरेडी उपलब्ध थी ऑनलाइन उसके आधार पर मैंने कही थी। तो पहली बात, Mother Teresa ने चमत्कार किए ये कहने की आवश्यकता नहीं है उसको संत पदवी बहाल करने के लिए। विनोबा जी ने व्याख्या करके रखी है कि जो समाज को चार कदम आगे ले जाता है वो संत है। इस व्याख्या में वो बैठती है तो उनको संत पदवी दी जा सकती थी, लेकिन वहां उनकी कंडीशन थी कि चमत्कार चाहिए, इसलिए वो चमत्कार ढूंढ रहे थे। चमत्कार सही माने में न होने के बावजूद उन्होंने चमत्कार कर कर घोषित किया और उसका जाहिर तरीके से विरोध मैंने टीवी के कार्यक्रमों तक किया है। मेरा उनके चमत्कारों को बिल्कुल समर्थन नहीं है। उनका काम अच्छा है बुरा है इससे अलग चर्चा हो सकती है, लेकिन उनका त्याग और उस क्षेत्र में काम ये पूरे दुनिया में चर्चा का विषय है। इसलिए उनको केवल नोबेल पारितोषिक नहीं मिला, भारत रत्न भी मिला है। ये हमेशा हमने याद रखना चाहिए।